नमस्कार, स्वागत है सबको Implement Technology Series के अंदर। आज हम बात करेंगे सबसे ज़्यादा इस्तेमाल करने वाला उपकरण और उसका नाम है कल्टीवेटर। ये टिलर के नाम से भी जाना जाता है। ये उपकरण बहुत मददगार रहता है मिट्टी को लूज़ करने में, खरपतवार को हटाने में और बड़ी-बड़ी मिट्टी के ढेर को तोड़ने में। कई किसान इसको प्राइमरी उपकरण की तरह चलाते हैं, कुछ किसान इसको सेकेंडरी उपकरण की तरह भी चलाते हैं, क्योंकि ये सात से नौ इंच तक डेप्थ हासिल कर लेता है। इसमें ड्राफ्ट लीवर माने सेंसिंग का लीवर इस्तेमाल करना ज़रूरी है। आइए इस उपकरण की करीब से जानकारी लेने की कोशिश करेंगे। ये जो इम्प्लीमेंट है ये माउंटेड टाइप इम्प्लीमेंट है, क्योंकि ये थ्री पॉइंट लिंकेज में माउंट होता है। जैसे कि टॉप लिंक यहाँ माउंट होता है, नीचे के जो लोअर लिंक है यहाँ नीचे के पिन में माउंट होता है। और ये जो उपकरण की स्ट्रक्चर को अगर आप देखोगे तो ये सॉलिड टाइप रिजिड कल्टीवेटर है, क्योंकि इसके अंदर आपको कहीं भी स्प्रिंग नहीं दिखेंगे। ये सॉलिड फ्रेम के अंदर बना हुआ है। इसका जो ऊपर का जो स्ट्रक्चर है इसको मेन फ्रेम कहते हैं, और नीचे जो आप देख रहे हो यहाँ पर इसको हम बोलते हैं टाइन, और टाइन के ऊपर माउंट होता है अपना शॉवल। ये जो शॉवल दिख रहा है ये डबल साइडेड शॉवल है, क्योंकि एक साइड घिस गया तो हमने उसको घुमा के लगा दिया दूसरी तरफ इस्तेमाल करने के लिए। आ, मतलब समझ लो इसका डबल लाइफ आप इस्तेमाल कर सकते हो। ये जो शावल बना होता है ये हार्डन स्टील से बना होता है, ताकि मिट्टी को तोड़ के जब चलता है तो ये कम घिसेगा। ये जो आपके सामने दिख रहा है ये इलेवन टाइन वाला कल्टीवेटर है, मतलब आगे के रो में पाँच टाइन है और पीछे के रो में छः टाइन है, और एक दूसरे के टाइन के बीच में एक और टाइन होता है, ताकि जब दोनों टाइन आगे की तरफ सॉइल को लूज़ करते हुए चलेंगे तो बीच वाला जो छूट जाता है वो पीछे वाला टाइन उसको भी लूज़ करते हुए चलता है।